Hello friends, welcome to our channel. तो फ्रेंड्स, आज के इस वीडियो में हम बात करेंगे हमारी N T A U G C NET paper 1 May 2021 से रिलेटेड जो Mock TEST series है उसके Mock TEST 56 के बारे में। फ्रेंड्स, इस वीडियो में हम कवर करने वाले हैं 10 MCQs। Video का फॉर्मेट आप सब जानते ही हैं, तो हम डायरेक्ट अपने फर्स्ट क्वेश्चन पर आते हैं, जहां पर आज का हमारा पहला क्वेश्चन है। आपको मार्क करना है करेक्ट कोड किसके बारे में, HDMI के बारे में आपको करेक्ट कोड मार्क करना है। फर्स्ट स्टेटमेंट है for transferring both high definition audio and video over a single cable. Second statement है HDMI stands for high definition memory interface. Friends, code आप अपनी स्क्रीन पर देख सकते हैं और इसी वीडियो के नीचे कमेंट करके हमें 10 सेकंड के अंदर करेक्ट कोड बता सकते हैं। इनमें से करेक्ट कोड है कोड ए। कोड ए के अकॉर्डिंग ओनली फर्स्ट, यानी कि सिर्फ पहली स्टेटमेंट करेक्ट है। जहां पर पहली स्टेटमेंट क्या है, HDMI किसके लिए है, ट्रांसफ़र करने के लिए दोनों, यानी कि हाई डेफिनेशन ऑडियो और वीडियो एक ही केबल पर, यानी कि एक ही केबल पर ट्रांसफ़र किया जाता है बोथ हाई डेफिनेशन ऑडियो और वीडियो। इसके बाद सेकंड स्टेटमेंट इनकरेक्ट है, जहां पर सेकंड स्टेटमेंट के according HDMI stands for high definition memory interface. Memory के प्लेस पर आएगा मल्टीमीडिया, तो HDMI का फुल फॉर्म क्या हुआ, हाई डेफिनेशन मल्टीमीडिया इंटरफेस। इसके बाद नेक्स्ट क्वेश्चन है, क्वेश्चन नंबर सेकंड में आपको बताना है who was formerly known as Hangouts Meet, यानी कि पहले किसे हैंगआउट्स मीट के रूप में जाना जाता था। इनमें से ऑप्शन सी गूगल मीट को पहले किस नाम से जाना जाता था, हैंगआउट्स मीट के नाम से इसे जाना जाता था। गूगल मीट या फिर हैंगआउट्स मीट क्या है, वीडियो कम्युनिकेशन सर्विस है जिसे विकसित किया गया है, डेवलप किया गया है गूगल द्वारा। क्वेश्चन नंबर थर्ड है who is the founder of Zoom video communications. Founder हैं जूम वीडियो कम्युनिकेशंस के, इनमें से option C Eric Yuan. Zoom video communications incorporated American communications technology company है जिसका हेडक्वार्टर कहाँ पर है, कैलिफोर्निया के सैन जोस में। इसके अलावा जूम वीडियो कम्युनिकेशंस क्या करती है, प्रोवाइड करती है वीडियो टेलीफोनी और ऑनलाइन चैट सर्विसेज, जिसका यूज़ किया जाता है टेली कॉन्फ्रेंसिंग के लिए, टेली कम्यूटिंग के लिए, डिस्टेंस एजुकेशन के लिए और सोशल रिलेशंस के लिए इसका यूज़ किया जाता है जूम वीडियो कम्युनिकेशंस का, जिसकी स्थापना कब हुई थी, 21 अप्रैल 2011 को।
इसके अलावा एक पॉइंट हम ये भी देख लेते हैं कि टेली कॉन्फ्रेंस क्या होता है। टेली कॉन्फ्रेंस मीटिंग होती है तीन या ज़्यादा लोगों के बीच में, जिनके बीच में डिस्टेंस होता है और यूज़ करते हैं इलेक्ट्रॉनिक कम्युनिकेशन का। इसके बाद टेली कम्यूटिंग क्या है, एक एम्प्लॉयमेंट अरेंजमेंट है, यानी कि एक रोज़गार व्यवस्था है जहाँ पर जो एम्प्लॉय होता है वो काम करता है एम्प्लॉयर ऑफिस के बाहर, यानी कि एम्प्लॉयर ऑफिस के बाहर से काम करता है एम्प्लॉय किस में, टेली कम्यूटिंग में। इसके बाद क्वेश्चन नंबर फोर्थ में आपको बताना है what is a method of communication between two persons with personal computers who are both connected online through the internet. इनमें से वो मेथड है option D audio video conferencing. Audio video conferencing वो मेथड है कम्युनिकेशन का, किनके बीच में, दो लोगों के बीच में पर्सनल कंप्यूटर्स के साथ, जहां पर दोनों कनेक्टेड होते हैं ऑनलाइन इंटरनेट के थ्रू। इस मेथड को कहा जाएगा ऑडियो वीडियो कॉन्फ्रेंसिंग। इस मेथड में क्या है, जो दोनों पार्टीज़ हैं बात कर सकती हैं, देख सकती हैं और सुन सकती हैं एक दूसरे को अपने पर्सनल कंप्यूटर्स में, किसका यूज़ करके, ऑडियो वीडियो जो कॉन्फ्रेंसिंग टूल्स होते हैं उनका यूज़ करके, जैसे कि जूम का, स्काइप, गूगल हैंगआउट्स एटसेट्रा। ये ऑडियो वीडियो कॉन्फ्रेंसिंग टूल्स हैं, इनका यूज़ करके अपने पर्सनल कंप्यूटर्स पर दोनों पार्टीज़ बातचीत कर सकती हैं, सुन सकते हैं एक दूसरे को और देख सकती हैं। इसके अलावा नेक्स्ट पॉइंट हम देख लेते हैं इसी क्वेश्चन से जो जुड़ा है, ऑडियो कॉन्फ्रेंसिंग क्या होता है, टेलीफोन मीटिंग होती है जो कंडक्ट होती है किनके बीच में, कई अलग-अलग कॉलर्स के बीच में, यानी कि कई अलग-अलग कॉलर्स जो होते हैं, बात करने वाले जो होते हैं, उनके बीच में टेलीफोन मीटिंग कंडक्ट होती है। वो क्या है, ऑडियो कॉन्फ्रेंसिंग, जहाँ पर थ्री कॉलर्स किसको डिफाइन करेंगे, कॉन्फ्रेंस को। देन इसके बाद वीडियो कॉन्फ्रेंसिंग, ये क्या है, एक सिस्टम है जो अलाउ करता है लोगों को अलग-अलग पार्ट्स में रहते हैं वर्ल्ड के, मीटिंग कर सकते हैं देखकर और सुनकर एक दूसरे को, किसका यूज़ करके, वीडियो स्क्रीन्स का यूज़ करके। वीडियो कॉन्फ्रेंसिंग क्या है, टाइप है ऑनलाइन मीटिंग का, जहाँ पर दो या दो से ज़्यादा लोग एंगेज करते हैं एक live audio visual call. Question number fifth है, Viber is an instant messaging and VoIP app for smartphones. What is the acronym of VoIP?
वाइबर क्या है? एक इंस्टेंट मैसेजिंग ऐप है जस्ट लाइक व्हाट्सएप, और वी ओ आई पी ऐप है स्मार्टफोन्स के लिए, जहां पर वी ओ आई पी का फुल फॉर्म है option C voice over internet protocol. Voice over internet protocol एक टेक्नोलॉजी है जो अनुमति देती है, यानी कि अलाउ करती है आपको कि आप वॉइस कॉल्स कर सकते हैं। किसका यूज़ करके? ब्रॉडबैंड इंटरनेट कनेक्शन का यूज़ करके। इंस्टेड ऑफ यानी कि किसकी जगह, जो रेगुलर फ़ोन लाइन होती है उसकी जगह पर किसका यूज़ करके, ब्रॉडबैंड इंटरनेट कनेक्शन का कर सकते हैं वॉइस कॉल्स। इसके अलावा वॉइस ओवर इंटरनेट प्रोटोकॉल इससे आईपी टेलीफोनी के नाम से भी जाना जाता है, या फिर कह सकते हैं कि voice over internet protocol basically एक टेलीफोन कनेक्शन है इंटरनेट पर। नेक्स्ट पॉइंट में वाइबर क्या है? वाइबर फ्री, सिंपल, फास्ट और मोस्ट सिक्योर मैसेजिंग और कॉलिंग ऐप है। नेक्स्ट क्वेश्चन है question number six, PSD stands for. PSD stands for option D Photoshop document, यानी कि इस क्वेश्चन का करेक्ट आंसर हुआ option D Photoshop document. In short PSD क्या है? एक मेन फाइल फॉर्मेट है किसके लिए? फोटोशॉप के लिए। इसके अलावा टिफ ये क्या है? इमेज फाइल फॉर्मेट है, जिसका फुल फॉर्म क्या है? टैग्ड इमेज फाइल फॉर्मेट। और जेपीईजी ये क्या है? जॉइंट फोटोग्राफिक एक्सपर्ट्स ग्रुप, और ये भी एक पॉपुलर इमेज फाइल फॉर्मेट है। और एक और इमेज फाइल फॉर्मेट है जिसके बारे में आपको पता होना चाहिए, ई एक्स आई एफ, यानी कि exchangeable image file format. Next question है question number seven, what is the file extension of the notepad format, यानी कि इनमें से नोटपैड फॉर्मेट के लिए फाइल एक्सटेंशन क्या है? इनमें से वो है option D dot text T X T. ये फाइल एक्सटेंशन है किसके लिए? नोटपैड फॉर्मेट के लिए। फाइल एक्सटेंशन या फिर फाइल नेम एक्सटेंशन क्या है? ये किसी कंप्यूटर फाइल के एंड में जुड़ा होता है। जैसे एग्जांपल के लिए मान लीजिए एक फाइल नेम है U G C paper one dot text, यानी कि डॉट टी एक्स टी, यहाँ पे क्या है? फाइल एक्सटेंशन है। और फ्रेंड्स नेक्स्ट क्वेश्चन से पहले हम आपको बता दें N T A U G C NET paper 1 मई 2021 के लिए Complete Course भी अवेलेबल है। अगर आप Complete Course करना चाहते हैं पेपर 1 के लिए तो आप क्या कर सकते हैं, प्ले स्टोर में जाकर डाउनलोड कर सकते हैं Global Online University App को, जहां पर आपको पेपर 1 के लिए वीडियो लेक्चर्स मिल जाएंगे, 60 से ज़्यादा Mock TEST मिल जाएंगे और टॉपिक वाइज आपको पीडीएफ भी वहां पर मिल जाएगी।
जहाँ पर आप अपने अकॉर्डिंग सब्सक्रिप्शन प्लान ले सकते हैं और सब्सक्रिप्शन प्लान लेने से पहले आपके लिए डेमो भी अवेलेबल है। इसके अलावा आपको Global Online University App का लिंक इसी वीडियो के नीचे डिस्क्रिप्शन बॉक्स में और साथ ही साथ इसी वीडियो के नीचे टॉप कमेंट में भी मिल जाएगा, जहां पर आप लिंक पर क्लिक करके ऐप को डाउनलोड कर सकते हैं। हमारा नेक्स्ट क्वेश्चन है question number eight, which one of the following groups contains graphical file extensions. इस क्वेश्चन में आपको बताना है ग्राफिकल फाइल एक्सटेंशंस कौन सी हैं। इनमें से ग्राफिकल फाइल एक्सटेंशंस हैं option D B M P, G I F, P N G और रॉ। जहाँ पर बी एम पी का फुल फॉर्म क्या है? Bitmap image file. G I F file stands for graphical interchange format, P N G stands for portable network graphics और रॉ भी क्या है? एक फाइल इमेज फॉर्मेट है। सो इस क्वेश्चन का करेक्ट आंसर हुआ ऑप्शन डी। नेक्स्ट क्वेश्चन है क्वेश्चन नंबर नाइन में आपको अरेंज करना है असेंडिंग ऑर्डर किसका? यूनिट्स ऑफ मेमोरी का, और वो यूनिट्स ऑफ मेमोरी हैं टेराबाइट, किलोबाइट, गीगाबाइट, मेगाबाइट। यानी कि जो सबसे स्मॉल यूनिट ऑफ मेमोरी है उसको आपने सबसे पहले रखना है, देन उससे बिग, देन उससे बिग और लास्ट में सबसे बिग मेमोरी को आपने रखना है, यानी कि असेंडिंग ऑर्डर सेट करना है। इनमें से करेक्ट असेंडिंग ऑर्डर है यूनिट्स ऑफ मेमोरी का T B, K B, G B और एम बी के लिए ऑप्शन डी। जहाँ पर सबसे पहले क्या आएगा? वन के बी। वन के बी किसके इज इक्वल टू है? वन थाउजेंड ट्वेंटी फोर बाइट्स के। One M B is equal to one thousand twenty four K B यानी कि किलो बाइट्स। देन इसके बाद आएगा एम बी से बड़ा होगा one G B. One G B is equal to one thousand twenty four M B और लास्ट में वन टेराबाइट। वन टेराबाइट बनता है एक हज़ार चौबीस गीगाबाइट से। तो ये इसका करेक्ट असेंडिंग ऑर्डर हुआ। इस क्वेश्चन का करेक्ट आंसर है ऑप्शन डी। आज का हमारा लास्ट क्वेश्चन है क्वेश्चन नंबर टेन में आपको बताना है a half byte is known as dash, यानी कि हाफ बाइट को इनमें से जाना जाता है। इनमें से जाना जाता है हाफ बाइट को ऑप्शन ए निबल के रूप में। सबसे पहले बाइट क्या होता है? ग्रुप होता है एट बिट्स का। किसका ग्रुप होता है? एट बिट्स का, जिसे कहा जाता है बाइट। देन उसके बाद निबल क्या है? निबल ग्रुप होता है किसका? फोर बिट्स का, यानी कि निबल बनता है फोर बिट्स के ग्रुप से। हाफ बाइट यानी कि फोर बिट्स किसके इक्वल हुआ? निबल के। सो इस क्वेश्चन का करेक्ट आंसर क्या हुआ? Option A nibble.
इसके अलावा मेमोरी यूनिट क्या है? अमाउंट ऑफ डाटा है जिसे आप स्टोर कर सकते हैं स्टोरेज यूनिट में। तो फ्रेंड्स ये थी हमारी आज की वीडियो। आप हमें इसी वीडियो के नीचे कमेंट करके बता सकते हैं कि आपने टोटल क्वेश्चंस यानी कि टेन क्वेश्चंस में से कितने क्वेश्चंस को करेक्ट मार्क किया। नेक्स्ट वीडियो आपको जल्दी चैनल पर मिल जाएगी। So thank you friends for watching this video.